दोस्तों, बात करें तो एक बढ़िया अफोर्डेबल 5G phone खरीदा जाता है, दो बढ़िया ऑप्शंस हो सकते हैं मार्केट के अंदर। पहला हो जाता है मोटोरोला का नया moto G64 और दूसरा हो जाता है वीवो का T3X। दोनों ही फोन काफी ज्यादा नए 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 मार्केट के अंदर आए हैं। तो चलिए इस वीडियो के अंदर कंपेयर करते हैं दोनों फोन को और पता लगाते हैं कि दोनों में से बेटर फोन यहाँ पे आपको कौन सा देखने को मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन की कीमत के बारे में। जो मोटोरोला का moto G64 है, ये आपको eight G B RAM one twenty eight G B वाले मॉडल में मिलता है और यहाँ पे आपको twelve G B RAM two fifty six G B storage वाला मॉडल है। बात करें तो twelve G B RAM two fifty six G B storage की कीमत होती है यहाँ पे sixteen thousand nine hundred ninety nine और स्पेशल डिस्काउंटेड प्राइस के बाद ये फोन आपको देखने को मिलता है fifteen thousand nine hundred ninety nine का। वही बात करें तो vivo t3x के अंदर आपको देखने को मिलता है sixteen thousand four hundred ninety nine के प्राइस में ये फोन, जिसकी कीमत देखा जाए तो ऑलमोस्ट फोर्टीन हंड्रेड नाइनटी नाइन ज्यादा है मोटोरोला के कंपैरिजन में। अगर मैं इसके एट वन ट्वेंटी एट जीबी वाले मॉडल को कंपेयर करूं, यानी दोनों फोन का एट वन ट्वेंटी एट के बारे में बात करें, ये वीवो वाला फोन जो रहता है यहाँ पे फोर्टीन हंड्रेड नाइनटी नाइन थोड़ा महंगा पड़ जाता है। और ओवरऑल बात करें तो जो Moto G sixty four twelve two fifty six GB वाला मॉडल है और डिस्काउंटेड रेट के अंदर बात करें तो ये आपको फिफ्टीन ट्रिपल नाइन का देखने को मिल सकता है। और देखा जाए तो इस हिसाब से देखा जाए तो ये vivo t3x के कंपैरिजन में ज्यादा अफोर्डेबल ऑप्शन हो जाता है यहाँ पे, इवन इसका टू फिफ्टी सिक्स जीबी स्टोरेज वाला वर्जन भी। लेकिन इसके साथ ही रैम और रोम के बारे में बात कर सकते हैं। यहाँ पे देखा जाए तो moto G64 के अंदर एट जीबी और ट्वेल्व जीबी रैम ऑप्शन है और वन ट्वेंटी एट जीबी और टू फिफ्टी सिक्स जीबी स्टोरेज है। Vivo t3x के अंदर आपको फोर जीबी रैम भी देखने को मिलती है वन ट्वेंटी एट जीबी स्टोरेज के साथ, सिक्स जीबी रैम भी है वन ट्वेंटी एट जीबी स्टोरेज के साथ और एट जीबी रैम भी है वन ट्वेंटी एट जीबी स्टोरेज के साथ। लेकिन यहाँ पे आपको कोई भी twelve GB RAM two fifty six GB का ऑप्शन देखने को मिलता ही नहीं है। जबकि यहाँ पे देखा जाए तो एक सही प्राइस के अंदर मोटोरोला यहाँ पे इस चीज को डिलीवर कर देता है। इसके साथ ही अगली चीज के बारे में बात करते हैं वो होते हैं कैमरास की। कैमरास में दोनों के अंदर ही काफी इंटरेस्टिंग खेल खेला गया। सबसे पहले तो moto G64 पे आपको दोनों यूजफुल कैमरास देखने को मिलते हैं। जो प्राइमरी कैमरा वो है यहाँ पे 50 मेगापिक्सल का विथ OIS सपोर्ट के साथ और सेकेंडरी कैमरा है एट एमपी का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस। और हाँ, यहाँ पे आपको कोई भी यूजलेस कैमरा देखने को नहीं मिलता, दोनों के दोनों यूजफुल सेंसर्स है। यहाँ तक कि अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस की खास बात है कि यहाँ पे मैक्रो सेंसर और डेप्थ सेंसर का भी यहाँ पे काम करता है। यहाँ पे जो प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का, वहां पे आपको बिल्ट इन OIS देखने को मिलता है, जिसका बेनिफिट आप लो लाइट फोटोग्राफी में भी कर सकते हैं। इसके साथ ही देखा जाए तो यहाँ पे quad pixel technology plus imagic cube देखने को मिलता है यहाँ पे मीडियाटेक की तरफ से, जिससे ऑब्वियसली इसकी जो लो लाइट फोटोग्राफी वो वहां पे इंप्रूव हुई है। वही बात करें vivo t3x की, तो यहाँ पे डुअल कैमराज है, लेकिन मेन कैमरा है 50 मेगापिक्सल का, कोई OIS नहीं दिया गया है और सेकेंडरी कैमरा एक 2 मेगापिक्सल का यूजलेस सेंसर आपको देखने को मिलता है। अगर मैं Images कंपेयर करूं दोनों ही फोन्स की तो हाँ, ओवरऑल जो Images की जो क्वालिटी थी वो मोटोरोला में काफी ज्यादा बेटर थी और मोटोरोला यहाँ पे डेफिनेटली यहाँ पर लीड करता है। इसके साथ ही बात करें कुछ एडवांटेजेस कैमरा के टर्म्स में moto G64 के पास है, जैसे कि यहाँ पे आपको बेटर अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आपको video recording capabilities, low light capabilities, OIS देखने को मिल रहा है। इन सब के साथ जो कैमरा परफॉर्मेंस होगी वो आपको moto G64 के अंदर आपको बेटर देखने को मिलेगी। इसी के साथ ही बात करते हैं बैटरी की। देखा है तो दोनों फोन के अंदर सरप्राइजिंगली सिक्स थाउजेंड एमएएच की बैटरी आपको देखने को मिलती है और देखा जाए तो दोनों फोन की बैटरी ऑलमोस्ट सिमिलर यहाँ पे चलेगी, लेकिन डिफरेंस यहाँ पे चार्जिंग के अंदर है। वीवो के अंदर आपको 44 वॉट की चार्जिंग मिलती है, मोटो प्रोवाइड करता है 33 वॉट की चार्जिंग। रियलिस्टिक वर्ल्ड के अंदर बात करें तो दोनों फोन को जब आप रियल वर्ल्ड में यूज करेंगे तो सिमिलर बैटरी लाइफ मिलेगी और चार्जिंग स्पीड्स भी बहुत ही ज्यादा आपको सिमिलर देखने को मिलेंगी यहाँ पे। और अब बात करते हैं इसकी 5G परफॉर्मेंस के बारे में। जो moto G64 यहाँ पे इसकी जो 5G की परफॉर्मेंस रहेगी वो काफी अच्छी, क्योंकि यहाँ पे आपको 14 5G बैंड्स का सपोर्ट है। इसके साथ ही moto G64 के अंदर आपको VoNR का सपोर्ट है, four by four M I M O का सपोर्ट है और थ्री कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट देखने को मिल रहा है moto G64 में। और देखा जाए तो अपने प्राइस पॉइंट के अंदर एक काफी पावरफुल 5G परफॉर्मेंस डिलीवर कर रहा है, जहां पे आप वन जीबीपीएस प्लस की स्पीड एक्सपेक्ट कर सकते हैं 5G के अंदर। वही बात करें vivo T3x थोड़ा सा पीछे, इसके अंदर आपको सिक्स 5G बैंड्स का सपोर्ट है, 5G की स्पीड भी डिसेंट है, लेकिन हाँ moto G64 को ज्यादा बेटर 5G कनेक्टिविटी यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है और प्राइस सेगमेंट के हिसाब से 5G कनेक्टिविटी प्रायोरिटी है तो moto G64 के निकलता है। चलिए बात करते हैं इनकी परफॉर्मेंस के बारे में। देखा जाए तो यहाँ पे दोनों के अंदर प्रोसेसर टोटली यहाँ पे डिफरेंट है। देखो moto G64 के अंदर आपको देखने को मिलता है MediaTek Dimensity 7025 चिपसेट। ये एक नया चिपसेट है और Moto G64 world's first phone होता है इस चिपसेट के साथ आने वाला। और यहाँ पर जो AnTuTu स्कोर होता है वो होता है इसका अराउंड 5 लाख के अराउंड। और वही बात करें vivo T3x की, इसके अंदर आपको देखने को मिलता है स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन, जिसके अंदर आपको AnTuTu स्कोर लगभग साढ़े पांच लाख का देखने को मिलेगा। ओवरऑल बात करें तो परफॉर्मेंस दोनों की काफी ज्यादा सिमिलर है, लेकिन vivo T3x यहाँ पे अपनी 10% ज्यादा जो परफॉर्मेंस रहती है वो यहाँ पे थोड़ी सी डिलीवर करता है। लेकिन वही बात करें रैम और स्टोरेज के अंदर तो आपको वीवो के अंदर कंपेरेटिवली कम रैम और कम स्टोरेज मिलेगी। सिमिलर प्राइस पॉइंट के अंदर आपको मोटोरोला के अंदर ज्यादा रैम और ज्यादा स्टोरेज प्रोवाइड कर सकता है। अब इसी के साथ ही बात करें डिस्प्ले की, तो हाँ यार दोनों ही फोन के अंदर एक तरह से आपको आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलता है। moto G64 के अंदर आपको 30 हर्ट्ज से लेकर 120 हर्ट्ज का एक अडेप्टिव रिफ्रेश डिस्प्ले है, 6.5 इंच का है, full H D plus IPS LCD screen है, कलर्स भी काफी अच्छे, ब्राइट डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है। और हाँ यहाँ पे आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन भी देखने को मिलती है। Vivo T3x के अंदर जो डिस्प्ले साइज है वो थोड़ा बड़ा है, 6.7 इंच का, 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ है, आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलती। ओवरऑल बात करें तो डिस्प्ले के अंदर आपको दोनों के अंदर ही कलर्स वगैरह काफी सही देखने को मिलेंगे। मोटोरोला का डिस्प्ले हल्का सा ज्यादा मेरे को ब्राइट यहाँ पर लगा, लेकिन एक बात है कि यहाँ पे आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की जो प्रोटेक्शन रहती है वो आपको यहाँ पे सिर्फ मोटोरोला के अंदर देखने को मिलती है। और वही बात करें डिजाइन की, तो moto G64 के अंदर आपको प्रीमियम कलरफुल डिजाइन देखने को मिलता है।
और यहाँ पे आपको three D P M M acrylic glass finish देखने को मिलती है। इसका बेनिफिट यहाँ पे यहाँ देखने में भी काफी अच्छा लगता है। प्लस यहाँ पे जो फोन होता है वो लाइट वेट भी फील होता है। यहाँ पर इसका वेट है 192 ग्राम्स के अराउंड और ओवरऑल 6000 थाउजेंड की बैटरी के हिसाब से देखा जाए तो वेट काफी ज्यादा लाइट फील होता है। इसके कंपैरिजन में यहाँ पे वीवो का जो वेट है वो है अराउंड 199 ग्राम का। इसके पीछे जो पूरी बिल्ड दी गई है वो दी गई है पॉलीकार्बोनेट की, जो थोड़ी सी लेस प्रीमियम फील होती है यहाँ पे एज कंपेयर टू जो एक्रिलिक ग्लास फिनिश यहाँ पर दी गई है मोटोरोला के अंदर। इसी के साथ ही बात करें स्पीकर्स की तो moto g64 के अंदर आपको स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ, और यहाँ पे स्पीकर्स की क्वालिटी यहाँ पे काफी ज्यादा सही है और काफी लाउड स्पीकर्स देखने को मिलते हैं। वहीं vivo t3x के अंदर आपको सिंगल स्पीकर देखने को मिलता है और ऊपर से यहाँ पे आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी देखने को नहीं मिलता है। तो देखा जाता है जो स्पीकर्स के जो आउटपुट की जो क्वालिटी रहेगी ना वो यहाँ पे moto g64 के अंदर कंपेरेटिवली बेटर रहेगी। ओवरऑल बात करें moto g64 काफी अच्छा ऑलराउंडर 5G फोन हो जाता है अपने प्राइस सेगमेंट के अंदर, जहां पे आपको काफी एक्सीलेंट वैल्यू फॉर मनी मिल रही है, रैम रोम के भी अच्छे ऑप्शन मिल रहे हैं, कैमराज भी अच्छे मिल रहे हैं और 50 एमपी का मेन OIS कैमरा भी आपको यहाँ देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही बात करें तो यहाँ पे 5G कैपेबिलिटीज भी अच्छी है और थ्री कैरियर एग्रीगेशन का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। और देखा जाए तो ये कुछ ऐसी चीज है जो आपको vivo T3x पे देखने को नहीं मिलती। Vivo T3x के अंदर बात की जाए तो यहाँ पे आपको एडवांटेज मिलता है स्नैपड्रैगन 6 जेन 1 चिपसेट का, लेकिन इसके अलावा जितने भी दूसरे एरियाज होते हैं, चाहे हम बात करें कैमरास की या फिर बात करें स्टीरियो स्पीकर्स की या 5G कनेक्टिविटी की, हर जगह जो moto G64 यहाँ पे आगे निकल जाता है। और इस हिसाब से देखा जाए तो जो moto G64 है ना, एक टॉप चॉइस बन जाता है अपने प्राइस सेगमेंट के अंदर, क्योंकि जिस प्राइस पॉइंट पे आता है ना वहां पे आपको ज्यादा रैम और रोम मिल रही है, बेटर कैमराज मिल रहे हैं, 5G कनेक्टिविटी अच्छी देखने को मिल रही है, स्टीरियो स्पीकर्स है और हाँ डिस्प्ले के ऊपर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन मिलती है। तो यार ये है कहानी यहाँ पे Vivo T3x versus Moto G64 की। आप लोगों की यहाँ पे चॉइस क्या होगी नीचे comment बताओ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.